जोहार, Jharkhandi News में आपका स्वागत है। आइए झारखंड राज्य के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने शुक्रवार को विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO के कार्यकारी बोर्ड अध्यक्ष के रूप में कार्यभार संभाला। उन्होंने एक सौ चौरानवे देशों की विश्व स्वास्थ्य सभा द्वारा भारत को कार्यकारी बोर्ड में नियुक्त करने के प्रस्ताव पर हस्ताक्षर किए, जो विश्व स्वास्थ्य संगठन में भारत को महत्वपूर्ण पद मिला। कार्यभार ग्रहण करने के बाद डॉक्टर हर्षवर्धन ने कहा, मैं इस बात से अवगत हूं कि मैं वैश्विक संकट के वक्त इस ऑफिस में दाखिल हो रहा हूं। ये सभी चुनौतियां एक साझी प्रक्रिया की मांग करती है, क्योंकि ये साझी चुनौतियां हैं जो साझी जिम्मेदारी के काम करने की मांग करती हैं। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार अम्फान तूफान के कारण कई जिलों में बारिश जारी रहेगी। झारखंड के दुमका और देवघर जिला में मेघ गरज के साथ बारिश होने की संभावना है। इन जिलों में कुछ भागों में तेज हवा और बिजली कड़कने की संभावना है। यात्री अब काउंटर से भी कटा सकेंगे रेल टिकट। आईआरसीटीसी की वेबसाइट बार बार ठप हो जाने से रेलवे ने टिकट काउंटर 22 मई से ही खोलने का निर्देश दे दिया है। आदेश में कहा गया है कि रेलवे शुक्रवार से टिकट एजेंटों के जरिए भी काटने की अनुमति देगा। रेलवे के लिस्ट के अनुसार 200 ट्रेनों में से झारखंड के लिए एक ट्रेन मिला है। झारखंड में आज 22 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो हजारीबाग से 7, गुमला से 7, रामगढ़ से 3, रिम्स से 1, जमशेदपुर से 1, चाईबासा से 3 है। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या 308 से बढ़कर 330 हो गई, जबकि 136 मरीज स्वस्थ हुए और 3 की मौत हो चुकी है। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख चौबीस हज़ार सात सौ चौरानवे है, जबकि इक्यावन हज़ार आठ सौ चौबीस लोग स्वस्थ हुए और सैंतीस सौ छब्बीस लोगों की मृत्यु हो गई। झारखंड के अग्निशामक विभाग के मुख्यालय में लगी आग। राजधानी रांची में अग्निशामक विभाग के मुख्यालय में शुक्रवार को आग लग जाने से कॉन्फ्रेंस रूम पूरी तरह जलकर राख हो गया। इसके अलावा कई दस्तावेज भी जल चुका है। बताया जा रहा है कि राजेंद्र चौक के समीप स्थित अग्निशामक विभाग के मुख्यालय के ऑफिस में पैनल बोर्ड में शॉर्ट सर्किट की वजह से यह घटना हुई है। बोकारो जिला में पुलिस वाहन पर हमला। बोकारो जिला के पिंड्राजोरा थाना क्षेत्र नारायणपुर स्थित मस्जिद में नमाज अदा करने की सूचना पर पुलिस जांच के लिए पहुंची। पुलिस ने देखा कि नमाज अदा करने के लिए लगभग 100 लोग एकत्र हैं, तो पुलिस ने लोगों को समझाने की कोशिश की कि भीड़ सही नहीं है। इसी दौरान लोगों ने पुलिस वाहन को क्षतिग्रस्त कर दिया। माहौल बिगड़ते देख अतिरिक्त पुलिस बल को बुलाकर स्थिति को कंट्रोल किया गया।
रांची में डुप्लीकेट राशन की होगी जांच। रांची जिला में डुप्लीकेट राशन कार्ड की जांच को लेकर डीडीसी ने कई अधिकारियों के साथ बैठक की। बैठक में उप विकास आयुक्त ने बताया कि रांची में लाभुकों की संख्या अधिक है, जिसमें वृद्धि नहीं की जा सकती, इसलिए छूटे हुए गरीब पात्र लाभुकों को राशन कार्ड उपलब्ध कराने के लिए डुप्लीकेट राशन कार्ड लाभुकों को सूची से हटाने की आवश्यकता है। झारखंड में लगातार संक्रमितों की संख्या बढ़ती जा रही है। ऐसे में राज्य में कुल एक सौ इक्यानवे एक्टिव केस पाए गए, जो इस प्रकार हैं। रांची में उन्नीस, बोकारो में पाँच, हजारीबाग में अड़तीस, धनबाद में पाँच, गिरिडीह में पंद्रह, सिमडेगा में एक, कोडरमा में पंद्रह, देवघर में एक, गढ़वा में चौवालीस, पूर्वी सिंहभूम सत्रह, पश्चिमी सिंहभूम चार, सरायकेला चार, लातेहार में चार, लोहरदगा से दो, रामगढ़ में छः, गुमला में दस और चतरा में एक हैं, जबकि 136 लोग स्वस्थ हुए और तीन की मृत्यु हो गई है। पूर्व मुख्यमंत्री मधु कोड़ा अब नहीं लड़ पाएंगे चुनाव। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री मधु कोड़ा को दिल्ली हाईकोर्ट ने बड़ा झटका दिया है। हाईकोर्ट ने मधु कोड़ा की कोयला घोटाले मामले में दोषी सिद्धि पर रोक लगाने से इनकार करते हुए चुनाव लड़ने पर भी अयोग्य घोषित किया है। अदालत ने कहा कि जब तक वह निर्दोष साबित न हो जाए तब तक चुनाव लड़ने देने की अनुमति ठीक नहीं होगी। रांची से दिल्ली, बेंगलुरु, मुंबई और हैदराबाद के लिए शुरू होगी एयर एशिया की विमान सेवाएं। झारखंड की राजधानी रांची से शीघ्र ही विमान सेवाएं शुरू होगी। बिरसा मुंडा एयरपोर्ट से इंडिगो और एयर एशिया की सेवाएं जल्द मिलने लगेगी। इंडिगो ने रांची से मुंबई और मुंबई से रांची व रांची से हैदराबाद तक विमान संचालित करने का फैसला किया है। झारखंड में एक भी जिला रेड जोन में नहीं। स्वास्थ्य सचिव डॉक्टर नितिन मदन कुलकर्णी ने कहा कि झारखंड में एक भी जिला अभी रेड जोन में नहीं है। भारत सरकार के नए गाइडलाइन के अनुरूप किसी जिले में 200 से अधिक केस मिलने पर उसे रेड जोन माना जाता है, जो कि झारखंड के किसी भी जिला में इतनी अधिक संख्या में मरीज नहीं है। झारखंड के तीन जिला ग्रीन जोन में है, जो कि खूंटी, साहेबगंज और पाकुड़ हैं। शेष इक्कीस जिला ऑरेंज जोन में हैं। बैंक ऑफ बड़ौदा ने दिया पाँच लाख इक्यावन हजार रुपये। मुख्यमंत्री Hemant Soren से मिलकर बैंक ऑफ बड़ौदा ने संक्रमण से बचाव के लिए जमशेदपुर जोन के क्षेत्रीय प्रमुख जगदीश तुगारिया ने पाँच लाख इक्यावन हजार रुपये मुख्यमंत्री राहत कोष के लिए प्रदान किया। साथ ही पचास थर्मल स्कैनर भी प्रदान किया। उन्होंने बताया कि बैंक की एक सौ बत्तीस शाखाओं द्वारा बीमारी से लड़ने में पूरी सहायता की जा रही है। केंद्र से मनरेगा में मजदूरी निर्धारण का अधिकार मांगेगी हेमंत सरकार। झारखंड सरकार केंद्र से मनरेगा में नीतिगत अधिकार मांगेगी ताकि योजना का चयन और मजदूरी का निर्धारण राज्य स्तर पर हो सके। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने शुक्रवार को कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी के साथ हुई वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के दौरान यह बात कही।
Mobile van से बिजली बिल जमा करा रहे उपभोक्ता। झारखंड बिजली वितरण ने उपभोक्ताओं को मोबाइल एटीपी मशीन से बिजली बिल जमा करने की सुविधा दी है, जिससे उपभोक्ता अपना बिजली बिल जमा करा रहे हैं। मोबाइल वैन से 18 से 21 मई तक अब तक लगभग 8 लाख रुपए तक का बिजली बिल जमा हो चुका है। सिमडेगा में पहली बार जूनियर नेशनल महिला हॉकी। सिमडेगा में दसवीं जूनियर नेशनल महिला हॉकी का आयोजन होगा। हॉकी का आयोजन रांची जिला में अप्रैल माह में किया जाना था, जो संक्रमण के कारण नहीं हो पाया। हॉकी झारखंड के अध्यक्ष भोलानाथ सिंह ने बताया कि महामारी का कहर कम होने के बाद इसके आयोजन का तिथि तय की जाएगी। तमिलनाडु से स्पेशल ट्रेन पहुंची कोडरमा। तमिलनाडु के तिरुवल्लूर से शुक्रवार की सुबह स्पेशल ट्रेन से ग्यारह सौ अड़तीस प्रवासी कोडरमा स्टेशन पर उतरे। प्रशासन की ओर से इनका स्वागत किया गया तथा सभी मजदूरों को थर्मल स्कैनिंग के बाद इनके घर भेजा गया। आईसीएमआर की टीम द्वारा झारखंड में किया जा रहा है सर्वे। भारतीय आयुर्वेद अनुसंधान परिषद आईसीएमआर की राज्य स्तरीय टीम ने संक्रमण के लक्षण पर सर्वे शुरू किया है। आईसीएमआर के टीम ने तीन जिला पाकुड़, सिमडेगा और लातेहार में ऐसे लोगों के सैंपल लिए जिसमें संक्रमण के लक्षण नहीं हैं। तबलीगी जमात के सत्रह विदेशी गए जेल। हिंदपीढ़ी इलाके से गिरफ्तार सभी सत्रह विदेशी को होटवार जेल भेज दिया गया है। सभी विदेशियों को 30 मार्च को गिरफ्तार किया गया था। खबरों के अनुसार नौ विदेशी को 12 मई तथा आठ को 20 मई को जेल भेज दिया गया। होम डिलीवरी के लिए खुल सकती है मिठाई की दुकानें। लॉकडाउन 4.0 के दौरान झारखंड में मिले छूट से रेस्टोरेंट के माध्यम से होम डिलीवरी की जा सकती है। इसके साथ ही मिठाई की दुकानों को भी होम डिलीवरी देने की छूट होगी। अवैध रेल टिकट काटने वाले एजेंट रांची से गिरफ्तार। आरपीएफ के टीम ने राजधानी के कई जगहों पर अवैध रेल टिकट काटने वालों के खिलाफ छापेमारी की और टिकट बरामद किया। आरपीएफ के अनुसार हरमू रोड में कंके नामक दुकान में रेल टिकट बनाया जा रहा था। आरपीएफ ने केस दर्ज कर गिरफ्तार किया और रेलवे कोर्ट में प्रस्तुत किया। गुमला जिला के लोग नक्सलियों के खिलाफ हुए एकजुट। गुमला के नायक टोली के ग्रामीण नक्सलियों के खिलाफ एकजुट हो गए हैं। नक्सलियों के खिलाफ ग्रामीणों ने बैठक की और गांव में घुसने से रोकने के लिए गुमला पुलिस से मदद मांगी है। खबर है कि लगभग 200 महिलाएं गुमला पहुंचकर विधायक भूषण तिर्की को लिखित ज्ञापन सौंपा है, जिसमें नक्सलियों को खत्म करने के लिए गांव में पुलिस पिकेट की मांग की है। बोकारो में बेटी के डोली के साथ पिता की अर्थी उठी। खबरों के अनुसार बोकारो जिला के कसमार प्रखंड के दुर्गापुर गांव में एक अजीब विडंबना के बीच पिता की अर्थी के साथ बेटी की डोली उठी। खुशियों के बीच पिता को हमेशा के लिए खो देने के गम और आंसू के साथ जब बेटी की विदा हुई तो मां बेहोश होकर गिर पड़ी। यह घटना पिता को बिजली का करंट लगने के बाद हुई। जब पिता ने बकरी के लिए पेड़ से पत्ता लेने गया था तब उसे बिजली के करंट लग चुका।
झारखंड में संक्रमितों की दर राष्ट्रीय दर से अधिक। झारखंड में संक्रमित मरीजों का मिलना लगातार जारी है, जो कि अब राष्ट्रीय दर से अधिक हो गया है। हालांकि मृत्यु दर न के बराबर है। स्वास्थ्य विभाग की ओर से सात दिनों का औसत के अनुसार भारत का ग्रोथ रेट 5.36 प्रतिशत था, जबकि झारखंड का ग्रोथ रेट 5.84 प्रतिशत हो गया है। सिमडेगा में लॉकडाउन में महिलाओं को रोजगार दे रही है प्रशासन। लॉकडाउन के कारण प्रवासी मजदूरों का लगातार घर वापसी जारी है। ऐसे में उन्हें उचित भोजन कराना प्रशासन के लिए एक बड़ी चुनौती है। इस चुनौती को झारखंड प्रशासन ने स्वीकार कर सिमडेगा जिला के महिलाओं से पत्ता द्वारा बना पतल खरीद रही है, जो कि महिलाओं को रोजगार के बराबर लाभ हो रहा है। होल्डिंग टैक्स माफी पर फैसला आज। संक्रमण के प्रकोप को देखते हुए होल्डिंग टैक्स माफी पर आज शनिवार को रांची निगम स्थानीय समिति की बैठक होने जा रही है। इस बैठक में पूरे शहर के एक हज़ार वर्ग फीट तक के मकानों के होल्डिंग टैक्स की माफी पर निर्णय लिया जाएगा। इस निर्णय के साथ ही बड़े मकानों के टैक्स आधे करने पर भी फैसला लिया जाएगा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें और आप हमें कमेंट में अपना राय अवश्य दें। Thank you.